Hello everyone, welcome back to your own channel at Saral Psychology. इस चैनल पर मैं आपको साइकोलॉजी से रिलेटेड सभी अपडेट्स देती हूँ, तो मेक श्योर कर लीजिए कि आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया हो और बेल आइकन को प्रेस कर लिया हो। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं असिस्टेंट प्रोफेसर की वैकेंसी के बारे में, जो कि इंद्रप्रस्थ कॉलेज फॉर वुमेंस के अंडर में आती है, offered by Delhi university. Walk in interview के बेस पर है, असिस्टेंट प्रोफेसर की वैकेंसी है। जो इसका नोटिफिकेशन है वो रिलीज़ किया गया था 23 फरवरी 2022 को, और यहाँ पर जो वैकेंसी है वो एडहॉक बेसिस पर है। एडहॉक का मतलब है टेम्प्रेरी बेसिस पर है, ठीक है। सो, जो यहाँ पर वैकेंसी है वो साइकोलॉजी के लिए है, और यहाँ पर जो डेट ऑफ इंटरव्यू है वो है 28 फरवरी 2022, और जो कैटेगरी है वो ई डब्ल्यू एस कैटेगरी है और नंबर ऑफ पोस्ट 1 है। जनरल या फिर ओबीसी से अगर आप हैं तो आप इसमें अप्लाई नहीं कर सकते, ओनली फॉर ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए है। जैसे जैसे जनरल और एससी एसटी कैटेगरी या ओबीसी कैटेगरी के लिए वैकेंसी आएगी तो मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगी, उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। जो यहाँ पर इंटरव्यू का टाइम है वो 11 ए एम है और रिपोर्टिंग टाइम आपका 10:45 है। इससे पहले जाइएगा, इससे बाद में तो मत ही जाइएगा, ठीक है। तो 10:45 से पहले ही जाइएगा। कोई भी आपको सेपरेट लेटर जो है वो इशू नहीं किया जाएगा कॉलेज की तरफ से, ठीक है। और आपको अपना जो सीवी है वो लेके जाना है और सारे डॉक्यूमेंट्स लेके जाने हैं, ठीक है। इंटरव्यू के लिए आपको कोई भी अलग से टीए डीए नहीं दिया जाएगा, और इंटरव्यू जो है उसका जो वेन्यू है, ठीक है, वो आपको नोटिफाई कर दिया जाएगा on the day of appointment. जब आप वहाँ जाओगे तो वहाँ नोटिस बोर्ड पे आपको पता चल जाएगा कि इंटरव्यू का जो वेन्यू है वो क्या है, ठीक है। तो आप जाइएगा इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी में, ठीक है, इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी फॉर वुमेंस, वहाँ पर जाकर आपको नोटिस बोर्ड जो है वहाँ पर आप पता कर लीजिएगा, ठीक है, कि इंटरव्यू कहाँ हो रहा है, ठीक है। इस तरीके से आप वहाँ पे इंक्वायरी कर सकते हैं। बाकी आपको कोई भी टी ए डी ए इसके लिए नहीं दिया जाएगा। अपना सीवी, टेस्टिमोनियल्स, अपनी क्वालिफिकेशंस, अपना एक्सपीरियंस, सब कुछ की इंफॉर्मेशन, ओरिजिनल सर्टिफिकेट सब कुछ लेके जाइएगा, फ़ोटोज़ लेके जाइएगा, ठीक है। वॉक इन इंटरव्यू के बेसिस पे कोई एप्लीकेशन फॉर्म नहीं है, सिर्फ सीवी और अपने जो क्वालिफिकेशंस हैं उसका प्रूफ आपको लेकर जाना है, ठीक है। वॉक इन इंटरव्यू के बेसिस पे ये जॉब है। और जो general S C S T O B C candidates हैं, अगर उनके लिए भी वैकेंसी निकलती है तो मैं आपको बताती रहूँगी। तो दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंडर में असिस्टेंट प्रोफेसर की वैकेंसी है ये, ठीक है। एडहॉक बेसिस पर है, परमानेंट बेसिस पर नहीं है, ठीक है। और Salary के बारे में जो है कि एडहॉक बेसिस पे जो भी जो वैकेंसीज फिल की जाती हैं उनकी जो स्टार्टिंग Salary होती है डीयू की वो 60,000 होती है। तो इतनी आपकी Salary रहने वाली है। And best of luck for your interview. And channel को सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर आप नए हैं तो। And thank you.